हेलो फ्रेंग्स वेल्कॉम आन कुक्वी तंडी आज में बनाने पाल ली हूं बेसन और आलू का बहुत ही तेस्टी सा स्नाक तो चली से बनाने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी अगर आप लोगों को मेरी रेस्पीस पसंद आए तो मेरी चैनल कुक्वी स्क्राइब करें यह बिल्कुल फ्री है वह खुर्स दो निए संद परें परें शब्ली अचैन के वार चैनल करसे ने से Baptist से तो 12 और आहिए पना हुँ आलू और बेसन न्यांतबस निए श्छां आपे बरको मिच्चार पेस्ट सब्स्टे सब्सक्राइब से पहांट श्रस एक छोटा कटा प्याज, दो बड़ी चम्मच सुजी, 31 तीजपून हल्दी, 31 तीजपून जीरा पाउडर और चाट मसाला, नमक स्वाद अनुसार 15 तीजपून, 15 तीजपून गरम मसाला, कटा हुआ कड़ी पत्त, कटा हुआ हरा धनिया, मिक्स कर लेंगे. मिक्स करने के पाथ मैं इसे 10 मिनिट के लिए रेश्ट होने दूगी, 10 मिनिट हो गए, अब हमें हाथों में थोड़ा से ओईल लगा लेना है, और इसे राउंड टिक्की का शेप देना है, इस तरह से इसके बाद हम लेंगे ब्रेट ग्रम्स, और इसे इसमें हम पूरी तरह से कोट करेंगे, इससे हमारी टिक्की बहुत ही क्रिस्पी बनेगी, इसी तरह से और टिक्की को हम बना लेंगे, तो सबी टिक्कियों को मैंने बना के तयार कर लिया है, तो चले अब हम इसे फ्राइ कर लेंगे, यहां पर मैंने पैंग में तोड़ा सा तेल को गरम कर लिया है, लो फ्लेम ते मैं शेलो फ्राइ करने वाली हूँ टिक्कियों को दोनों तरब से टिक्कियों को पलट पलट के मैं क्रिस्पी और गुल्टन प्राउन होने तक पका लूँगी टिक्कियों हमारी पक्के तयार है दोनों तरब से मैंने इसे अच्छे से पका लिया है कोल्टन प्राउन और क्रिस्पी होने तक तो चलिए अब मैं इसे निकाल लूँगे पेपर नाप्कीन पे इसी तरह से और टिक्कियों को मैं फ्राई करूंगी क्रिस्पी टेस्टी बनके तयार है आलू पेशन की तिक्कि बहुत ही अच्छा लगता है खाने में एक पार आप ट्राई करें आपको बहुत पसंद आएगा आप इसे breakfast या tea time के वक्त बना के serve करें मैंने इसे tomato ketchup के साथ serve किया है आप हरी चटनी के साथ serve कर सकते हैं तो जरू ट्राई करें इस recipe को और मुझे comment करके बताएं कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसे लगी अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो कुख वित अंडी पे subscribe करना ना भूले like, comment and share जरूर कीजिए thank you for watching